राधे राधे दोस्तों, welcome to my channel. आज की रेसिपी है Kanda poha. Kanda poha की जो रेसिपी है बनाने में बहुत ही आसान है और ये बहुत ही ज़्यादा हेल्दी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए इस आसान से रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। तो Kanda poha बनाने के लिए सबसे पहले लेना है यहाँ पे पोहा। पोहा यहाँ पे मैंने डेढ़ कप लिया है। ये दो लोगों के लिए इतना पोहा पर्याप्त है। तो अभी पोहा को धोकर हमें छान लेना है इस तरह से। तो चलिए आगे की तैयारी कर लेते हैं। तो, तो गैस को यहाँ पे कर लीजिए ऑन और कढ़ाई गर्म होने के लिए रख दीजिए। जब कढ़ाई गर्म हो जाए तो इसमें डालिए कुकिंग ऑयल और जब तेल यहाँ पे अच्छे से गर्म हो जाए तो इसमें डालना है राई। और जब राई चटक जाए तो इसमें डालेंगे मूंगफली। मूंगफली आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम यहाँ पे कर सकते हैं। और जब मूंगफली आधा फ्राई हो जाए तो इसमें डालिए करी लीव्स। अब मैं इसमें डालूँगी बारीक कटा हुआ प्याज। प्याज मैंने यहाँ पर दो मीडियम साइज़ का लिया है। तीन हरी मिर्च मैंने डाला है यहाँ पे। हरी मिर्च आप अपने हिसाब से ज़्यादा या कम कर सकते हैं। अभी बीच बीच में चलाते हुए इस तरह से हमें प्याज को भून लेना है, लेकिन प्याज को यहाँ पे ज़्यादा नहीं भूनना है। आधा छोटा चम्मच हल्दी और आधा बारीक कटा हुआ मैंने यहाँ पे डाला टमाटर। अभी इन सभी को मिक्स कर लीजिए। अब मैं यहाँ पे डालूँगी नमक स्वादानुसार और नमक को भी मिक्स कर लूँगी। जब नमक मिक्स हो जाए तो इसमें डाल देना है पोहा। अभी पोहा को भी अच्छे से मिक्स कर लीजिए। अब मैं यहाँ पे डालूँगी शक्कर एक छोटा चम्मच भर के और शक्कर को भी पोहे के साथ मिक्स कर लेना है। जब शक्कर अच्छे से मिक्स हो जाए तो इसमें डाल दीजिए नींबू का रस, बारीक कटा हुआ हरा धनिया भी साथ में डाल दीजिए। अभी इन सभी को अच्छे से मिक्स कर लीजिए और यहाँ पे गैस का फ्लेम बंद कर दीजिए। ये लो जी, हमारा चटपटा पोहा यहाँ पर बनकर बिल्कुल रेडी हो गया है। तो बस इस तरह से बनाइए और इसे गर्मा गर्म सर्व करिए। थोड़ा सा मैंने डाला बारीक सेब और साथ में कुछ अनार के दाने, बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो चाहे सुबह का नाश्ता हो या शाम में हल्का फुल्का नाश्ता, बस इस तरह से पोहा बनाइए और कैसा बना है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर मेरी रेसिपी अच्छा लगे तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.